नमस्कार दोस्तों, NAMASTE KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि आप पेमेंट स्टेटस रिपोर्ट कैसे निकालेंगे या pdf कैसे डाउनलोड करेंगे इसके बारे में। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको medhasoft की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप उस वेबसाइट पे आ जाएंगे। आने के बाद आपको अपना स्कूल को लॉगिन कर लेना होगा। जैसे आप अपने स्कूल लॉगिन कर लेंगे तो आपकी स्कूल का प्रोफाइल इस तरीके से शो करेगा। उसके बाद आपको क्या करना होगा कि आपको आना होगा यहाँ मेनू बार में और यहाँ पे आपको मिल जाएगा रिपोर्ट। रिपोर्ट मिलते ही आपको सबसे नीचे आ जाना होगा पेमेंट स्टेटस, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से क्लास सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं ये फाइव क्लास तक के स्कूल है, यानी प्राइमरी स्कूल है तो फाइव क्लास तक है, तो हम यहाँ से फाइव क्लास को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ ऑल रहने देना है। उसके बाद अगर पर्सनली किसी एक स्टूडेंट का चेक करना चाहते हैं तो यहाँ उसका अकाउंट नंबर डाल करके उसके बाद यहाँ शो पे क्लिक करेंगे। अगर चाहते हैं कि फाइव क्लास के सारे बच्चों का चेक करना है तो आपको यहाँ कुछ नहीं डालना है, बस यहाँ पे शो पे क्लिक कर देना है। जैसे शो पे क्लिक करेंगे तो इस तरीक़ा से पेमेंट स्टेटस लिस्ट शो कर देगा। जैसे कि उसका नाम, माता का नाम, पिता का नाम, अकाउंट नंबर, कौन से कैटेगरी का है वो सारा चीज़, और कौन-कौन से स्कीम का पैसा उनके खाता में गया है। जैसे यहाँ स्कीम बता रहा है, यहाँ पे पेमेंट स्टेटस बता रहा है। तो यहाँ scholarship, मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना, mid day meal, payment for text book class, यानी जो किताब मिलता है किताब का पैसा, वो भी सारा चीज़ यहाँ बता रहा है। तो इस तरीके से आप अपना पेमेंट स्टेटस लिस्ट निकाल सकते हैं अपने स्कूल का, अपने विद्यालय का। हालांकि ये जो है पुराना लिस्ट है, यानी ये जो है पुराने सेशन का है, यानी पेमेंट स्टेटस जो लिस्ट है ये इक्कीस बाईस का है। यानी अभी जो वर्तमान में बाईस में जो एडमिशन हुआ है बच्चों का, उन लोगों का पैसा अभी नहीं गया है, क्योंकि जैसे ही उनका पैसा उन लोगों के खाते में जाना शुरू हो जाएगा उसके बाद इसको अपडेट कर दिया जाएगा। अपडेट कर दिया जाएगा तो इसी तरीके से आप आकर के यहाँ से पेमेंट लिस्ट यानी पेमेंट स्टेटस लिस्ट देख सकते हैं या इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। प्रिंट आउट निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ एक्सपोर्ट इन एक्सेल लिखा है, इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह एक्सेल फाइल में चला जाएगा और वहाँ से आप उसको pdf बना लीजिए या प्रिंट आउट कर लीजिए। तो इस तरीक़ा से आप अपने स्कूल का पेमेंट स्टेटस लिस्ट देख सकते हैं और या प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। हालांकि अभी इन लोग का बच्चों का पैसा जो है वह भी नहीं गया है। यह पैसा लगभग जनवरी का अंतिम माह और फरवरी के शुरुआती में जा सकता है। आशा है कि इस तरीके से आप पेमेंट स्टेटस लिस्ट निकालने का तरीका जान गए होंगे। तो सो गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।